दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने ही YouTube channel BEd exam पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं BEd 4th semester का एक Optional Paper जो है आपका हेल्थ एजुकेशन का। जी हाँ दोस्तों, इससे हम लोग पहला टॉपिक ले रहे हैं और ये टॉपिक है आपका वेलनेस का, यानी कि स्वस्थ होने की अवधारणा के बारे में। सो यहाँ पर हम लोग पढ़ेंगे कि वेलनेस क्या है, स्वस्थ होने की अवधारणाएं क्या हैं और इसके कौन-कौन से मुख्य कंपोनेंट्स होते हैं, डायमेंशंस क्या होते हैं आपके वेलनेस के। सो आइए एक एक करके समझने का प्रयास करते हैं। ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, साथ ही साथ ये प्रीवियस ईयर पेपर्स में भी आपके पूछे गए हैं। सो आगे आने वाली जो भी परीक्षाएं हैं वहाँ पे इसकी दोबारा से पूछे जाने की बहुत संभावनाएं हैं। सो आइए टॉपिक को कवर कर लेते हैं और समझने का प्रयास करते हैं कि आखिर ये स्वस्थ होने की अवधारणा क्या है और वेलनेस क्या होता है। तो दोस्तों अगर हम लोग परिभाषा रूप में बात करें तो हम बात कर सकते हैं कि वेलनेस क्या है। Wellness is a common concept generally used in context of health. अब इसको ध्यान रखिएगा, इसका मतलब ये होता है कि जो वेलनेस शब्द होता है इसको हम लोग नॉर्मली समझ लेते हैं कि ये हेल्थ से रिलेटेड है। वेलनेस का मतलब हेल्थ है। अब हेल्थ का मतलब क्या है, जैसे हम समझते हैं यहाँ पे कि स्वस्थ होने की अवधारणा को हम एक सामान्य अवधारणा जिसका कि उपयोग आमतौर पर स्वास्थ्य के संदर्भ में किया जाता है, परंतु स्वस्थ होना एक बहुआयामी और सक्रिय प्रक्रिया है जो एक सुखी, सफल और संपूर्ण जीवन में आवश्यक होता है। तो आपने इस छोटी सी परिभाषा से, अ, स्वस्थ होने की अवधारणा के बारे में एक बेसिक आइडिया तो कर ही लिया होगा। दोस्तों होता क्या है कि आमतौर पर जनरली जब भी हम लोग बात करते हैं वेलनेस की तो हम समझते हैं कि शारीरिक स्वास्थ्य मतलब वेलनेस, और आमतौर पे हम लोग ये मानते भी हैं और ज़्यादातर लोग कभी इस बात के ऊपर चर्चा भी नहीं करते, ज़्यादातर लोग इसके बाद, इस बात के ऊपर ध्यान भी नहीं देते कि जो वेलनेस है आपका ये सिर्फ फिजिकल हेल्थ यानी कि बीमारियों का हमारे शरीर से दूर होना, हमारा स्वस्थ होना, बीमारियों से दूर होना हमारे शरीर का, यही एक वेलनेस का आयाम नहीं है। वेलनेस अपने आप में एक बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है। इसके अंतर्गत बहुत सारे जो हमारे, अ, एक मनुष्य के जीवन के बहुत सारे ऐसे पक्ष, बहुत सारे ऐसे आयाम शामिल होते हैं जो मिलकर स्वस्थ होने की अवधारणा को पूरा करते हैं। तो यहाँ पे हम समझेंगे, जैसे कि हमने देखा कि जब हम बात करते हैं कि एक व्यक्ति स्वस्थ है तो स्वस्थ होने का मतलब सिर्फ ये नहीं होता कि उसके अंदर किसी प्रकार की बीमारियाँ नहीं, किसी प्रकार का विकार नहीं है या किसी प्रकार की समस्या से, शारीरिक समस्या से वो नहीं संबंधित है या फिर नहीं ग्रसित है। सो जब हम बात करते हैं कि आप स्वस्थ हैं, इसका मतलब अगर हम लोग इसके सही डेफिनेशन के ऊपर जाएं, सही परिभाषा के ऊपर जाएं, तो इसका मतलब ये होता है कि एक व्यक्ति हर एक प्रकार से स्वस्थ है, चाहे वो मानसिक रूप से स्वस्थ हो, मतलब हम बात करते हैं जब वेलनेस की या फिर हम लोग स्वस्थ होने की अवधारणा की, तो हम बात करते हैं कि व्यक्ति मानसिक रूप से भी स्वस्थ है, शारीरिक रूप से भी स्वस्थ है और सामाजिक, मनोवैज्ञानिक, शैक्षिक रूप से यानी कि एजुकेशनल फॉर्म में, सोशल फॉर्म में, कल्चरल फॉर्म में, हर एक चीज़ जो उसके आसपास है, हर एक पक्ष में वह स्वस्थ है। अब स्वस्थ होने का मतलब क्या होता है कि आपको एक आदर्श रूप में जिस प्रकार से एक, एक सामाजिक आपका व्यवहार होना चाहिए या समाज के प्रति जिस प्रकार का आपका दायित्व होता है, आप उसका निर्वाह कर पा रहे हैं, आप शिक्षा में आपको अच्छी शिक्षा मिल रही है, तो यानी कि आप शैक्षिक रूप से, शैक्षणिक रूप से, एजुकेशन के फॉर्म में आप जो है हेल्दी हैं। तो ये सारा कॉन्सेप्ट जो हमारे बहुत सारे अलग-अलग आयाम हमारे जीवन के होते हैं, अगर वो सारे पक्ष अच्छे से चल रहे हैं, उन सब में हम अच्छा कर रहे हैं, इसका मतलब हम लोग जो है एक, आप बोल सकते हैं कि स्वस्थ होने की स्थिति में हम जो है स्वस्थ होने की अवधारणा को पूरा कर रहे हैं। तो आइए इसको और थोड़ा डिटेल में समझ लेते हैं। अब अगर बात करते हैं, देखिए यहाँ पर, तो स्वस्थ होना अपने आप में एक ऐसी स्थिति है जिससे हमारा शारीरिक, मानसिक और सामाजिक यानी कि हर एक पक्ष शामिल होता है। जी हाँ दोस्तों, so it includes every aspect of a human life, be it social, cultural, educational. इसमें हम लोग आप इकोनॉमिकल, फाइनेंशियल और प्रोफेशनल भी डाल सकते हैं। सो, जो भी चीज़ें होती हैं हमारे जीवन से जुड़ी है, अगर हम हर एक पक्ष में स्वस्थ हैं, हर एक पक्ष में अच्छा कर रहे हैं, it means कि we are healthy, we are in state of wellness, तो हम लोग स्वस्थ हैं। तो स्वस्थ होने की अवधारणा के अंतर्गत सारे पक्ष को हम लोग को मानना है, सारे पक्षों को हमको काउंट करना है, सारे पक्षों को हम लोग को लेकर चलना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आपसे अगर सिंपल डेफिनेशन पूछे कि भाई वेलनेस क्या है, तो अगर हम लोग नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वेलनेस की परिभाषा के साथ चलें तो हम देखेंगे कि नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वेलनेस कहता है कि स्वस्थ होने की अवधारणा को एक सक्रिय प्रक्रिया के रूप में माना जाता है, जिसके माध्यम से लोग अपने स्वास्थ्य के प्रति अत्यधिक जागरूक हो जाते हैं, मतलब और ज़्यादा जागरूक होते हैं और उन सभी कारकों और साधनों से परिचित होते हैं जिससे कि एक सुखी और अधिक सफल अस्तित्व की ओर हम आगे बढ़ते हैं। ये देखिए बड़ी अच्छी परिभाषा है, इसको आप यहाँ पे नोट कर लें। जब भी आपसे कोई पूछे कि वेलनेस इंस्टीट्यूट जो है हमारा नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वेलनेस, उसने जो परिभाषा दी है, देखिए वो कितना अच्छा आपका यहाँ पे डेफिनेशन है, आप बहुत ही अच्छे से इसको याद कर लें, समझ लें कि भाई ये क्या है, एक एक्टिव प्रोसेस, एक सक्रिय प्रक्रिया जिसके द्वारा हम लोग क्या करते हैं, अपने स्वास्थ्य के प्रति और ज़्यादा समझते हैं। हम समझते हैं कि वो कौन से कारक हैं जो हमें स्वस्थ होने की अवधारणा यानी कि संपूर्ण रूप से स्वस्थ बनाते हैं। हमारे कौन से ऐसे कारक हैं जिस पे अगर हम काम करें, जिसमें कि अगर ध्यान दिया जाए तो हमारा शारीरिक, मानसिक, आध्यात्मिक, सामाजिक, शैक्षणिक और व्यापारिक, आप जैसा भी पक्ष आपके जीवन का है, उन सब में हम अच्छा कर पाएंगे। सो स्वस्थ होने की अवधारणा के अंतर्गत अगर नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वेलनेस की बात करें तो ये सारे पक्ष के प्रति जागरूकता होती है हमारी। साथ ही साथ इन सारे साधनों और कारकों की जब हमको समझ होती है, हम उनके प्रति अपना और सक्रिय रूप से काम करते हैं, तो ये हमें एक सुखी और जीवन में अधिक सफल अस्तित्व की यानी कि अधिक सफलता की ओर, एक अच्छे जीवन की ओर हमको आगे लेकर जाता है। सो अब हम लोग देखेंगे यहाँ पे देखिए, अगर हम इसकी परिभाषा को थोड़ा और अच्छे से समझना चाहें तो हम अभी कुछ पॉइंट्स को और डिस्कस करते हैं जिससे कि आप और बेहतर तरीके से समझ पाएंगे कि वेलनेस क्या है या फिर स्वस्थ होने की अवधारणा का असल में अर्थ क्या है। तो आइए देखते हैं। Wellness mean living life actively, यानी कि स्वस्थ होने की अवधारणा का मतलब है कि आप अपने जीवन को सक्रिय रूप से, सक्रिय मतलब बिल्कुल एक्टिव होके, ऐसा नहीं कि दिन भर आराम कर रहे हैं, शाम को घूमने फिरने जा रहे हैं, कभी कभार जा रहे हैं, मतलब सब काम में आप आगे हैं, हर एक काम में आपका मन लग रहा है, हर एक काम जो आप करना चाहते हो वो कर पा रहे हैं। तो सक्रिय होने का मतलब ये होता है। यह हमें जीवन के प्रति सचेत, हम मतलब जो भी हमारे आसपास चल रहा है हम अलर्ट रहते हैं, उसके प्रति चिंतित रहते हैं और जो भी आवश्यक काम होता है वो हम करते हैं। तो सचेत रहने में मदद करता है, जीवन को हमें सक्रिय रूप से जीने में मदद करता है। साथ ही साथ यह आत्मनिर्देशित, मतलब हम खुद मोटिवेट होते हैं अपने आप को स्वस्थ रखने के लिए या सारे काम करने के लिए, जिससे कि हम स्वस्थ हो सकते हैं। और अपने व्यक्तित्व की पूर्ण क्षमता, याद रखिएगा कि it also helps us to achieve the full potential of an individual. मतलब कि किसी व्यक्तित्व के अंदर जो भी क्षमताएं हैं उसका सर्वांगीण उपयोग करने के लिए सारा का सारा उपयोग कर दिया, कर लिया जाए, जो व्यक्ति के अंदर क्षमताएं हैं उसका विकास किया जा सके, इन सारी चीज़ों के प्रति हमको सचेत करता है, इन सारी चीज़ों के प्रति हमको जागरूक करता है। तो वेलनेस की अवधारणा के अंतर्गत हमारे जो, जो भी हमारे आयाम है हमारे जीवन के, जो भी एक व्यक्तित्व का आयाम है, उन सब में निखार आता है, उसके प्रति हम जागरूक होते हैं और उसके प्रति काम करते हैं, जिससे कि हम और बेहतर अपने जीवन में करते हैं। आगे बढ़ते हैं, दूसरा पॉइंट भी अगर समझ लें, वेलनेस क्या, it helps in achieving a positive and affirming life. मतलब स्वस्थ होने की अवधारणा एक सकारात्मक और सफल जीवन प्राप्त करने में हमें मदद करती है। ये भी एक अच्छा पॉइंट है, याद रखिएगा कि जब हम स्वस्थ होते हैं, अगर हम हर एक तरह से हम अपने जीवन में स्वस्थ हैं, मतलब आपका व्यापार अच्छा चल रहा है, आप शारीरिक रूप से किसी बीमारी से ग्रसित नहीं हैं, आप पढ़ाई लिखाई में आपको सारे अच्छे अवसर मिल रहे हैं, आप पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में आप आगे बढ़ रहे हैं, सारे आपके पारिवारिक संबंध अच्छे हैं, आपके समाज में आपका उठना बैठना अच्छा है, लोग आपको पसंद करते हैं, लोग आपको प्यार करते हैं, इस तरह का अगर आपका एक, एक आपका दायरा बना हुआ आपके आसपास में, तो ये आपके वेलनेस की स्थिति है, आपके स्वस्थ होने की स्थिति है, यानी कि आप सर्वांगीण रूप से स्वस्थ हैं, हर एक तरह से आप स्वस्थ हैं। ऐसी स्थिति से क्या होता है कि हमारा सोच भी जो होता है वो पॉजिटिव होता है, सकारात्मक होता है और हम जीवन को एक बड़े ही रुचि के साथ, बहुत इंटरेस्ट के साथ जीते हैं, जिससे कि होता है क्या है कि हम हर एक चीज़ को बहुत ही जोश और उत्साह के साथ करते हैं, जिससे कि सफलता मिलने की चांसेस जो होते हैं और उस क्षेत्र में आगे बढ़ने के जो चांसेस होते हैं वो बढ़ जाते हैं। सो, अब आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा और, और देखते हैं स्वस्थ होने की अवधारणा। देखिए यहाँ पे देखिए, wellness consist of लाइफ स्टाइल स्पिरिचुअल वेलबींग, यहाँ पे देखिएगा life style spiritual wellbeing, mental wellbeing and environmental wellbeing. तो स्वस्थ होने की अवधारणा के अंतर्गत हम किन किन बातों का ध्यान रखते हैं? इसके अंतर्गत हम लोग आध्यात्मिक स्वास्थ्य की बात करते हैं, मानसिक स्वास्थ्य की बात करते हैं, पर्यावरण संबंधित जो हमारा स्वास्थ्य है यानी कि पर्यावरण जो अच्छा पर्यावरण होता है उसके बारे में बात करते हैं। सो पर्यावरण संबंधित स्वास्थ्य का मतलब होता है कि हमारे आसपास का जो वातावरण है वो अच्छा है, हम एक साफ सुथरे वातावरण में रहते हैं जो कि बीमारियों से दूर है, यहाँ प्रदूषण की मात्रा कम हो, जो कि आपको एक जीवन के अस्तित्व के लिए आवश्यक है। सो आध्यात्मिक स्वास्थ्य का मतलब होता है कि आप जो है मानसिक रूप से संतुष्ट हैं, जिन सवालों का आप जवाब ढूंढना चाहते हैं, अगर आप योग करना चाहते हैं, किसी चीज़ का चिंतन करना चाहते हैं, इन सारी चीज़ों का आप चिंतन कर पा रहे हैं, अपनी समस्याओं को ढूंढने के लिए या आपके जो चिंतन का उद्देश्य है उसको आप पूरा कर पा रहे हैं। धर्म के प्रति अगर आपका लगाव है, आप उसको अच्छे से पूरा कर पा रहे हैं, पूजा पाठ में आप अपना ध्यान दे पा रहे हैं, तो अगर इस तरह के सारे अवसर आपको मिले हैं, इसका मतलब कि आप आध्यात्मिक रूप से भी स्वस्थ हैं, you are spiritually well. अब बात करते हैं मानसिक स्वास्थ्य की। तो अगर आप मेंटली भी फिट हैं यानी कि मानसिक रूप से स्वस्थ हैं, इसका मतलब ये होता है कि आप किसी भी प्रकार की मानसिक बीमारी से ग्रसित नहीं हैं। साथ ही साथ आपकी जो मानसिक गतिविधियां हैं वो बड़े ही सक्रिय रूप से काम कर रही हैं, आप मानसिक गतिविधियां जो हैं आपकी बहुत अच्छे से काम कर रहे हैं, आप अच्छे से हर एक चीज़ को कर पाते हैं, आपकी बुद्धि तेज है, आपकी समझ तेज है, आपकी व्यवहारिकता तेज है, मतलब आप सारी चीज़ें जो मानसिक प्रक्रियाएं होती हैं वो बेहतर तरीके से हो रही हैं, इसमें कोई रुकावट नहीं है, तो आप मानसिक रूप से भी स्वस्थ कहलाते हैं। इसके कई सारे लक्षण में अगर आप परीक्षा में अच्छा कर रहे हैं, आप चीज़ों को अच्छे से समझ पाते हैं, उसका जवाब दे पाते हैं, चीज़ों का गहन अध्ययन कर पा रहे हैं, ये सारी चीज़ें आपके मानसिक स्वास्थ्य को प्रदर्शित करती हैं। चलिए एक छोटा सा और डेफिनेशन ऐड कर लेते हैं इसमें कि हम लोग विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से एक छोटा डेफिनेशन और ऐड करते हैं इसमें कि वेलनेस का मतलब क्या होता है। It is the optimal state of, याद रखिएगा यहाँ लिखा optimal state of health of individual and group. अब यहाँ पे विश्व स्वास्थ्य संगठन क्या बोलता है भाई कि स्वस्थ होने की जो अवधारणा है इसके अंतर्गत हम ये मानते हैं कि व्यक्ति, कोई एक व्यक्ति या व्यक्तियों का समूह यानी कि कोई समाज या किसी एरिया में रहने वाले लोगों के बारे में बात कर रहे हैं, वो अपने स्वास्थ्य के यानी कि उनके हर एक पक्ष, चाहे वो सामाजिक, आर्थिक, व्यापारिक हो, शैक्षणिक हो, कल्चरल हो, आपका हर एक पक्ष अगर उनका जो उन्नत है, हर एक पक्ष में वहाँ पे लोग खुश हैं, हर एक पक्ष में उनको विकास का अवसर मिल रहा है, तो वो एक स्वस्थ होने की स्थिति है, वह एक आपकी स्वस्थ होने की परिभाषा को पूरा करता है इस स्थिति को। तो आप समझ गए, ये कुछ डेफिनेशन है, आपको इनको यहाँ पे ऐड करना है। सो आपने यहाँ पे देखा, इसका नोट भी मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा, तो बिल्कुल भी परेशान ना हो। अब देखिए, कई सारे जो है लोग हैं, कई सारे जो वैज्ञानिक हैं, मनोवैज्ञानिक हैं, वो स्वस्थ होने की अवधारणा को अलग-अलग तरीके से देखते हैं, कई सारी अलग-अलग धारणाएं भी हैं। सो अभी हम लोग पढ़ेंगे कि what are the different concepts of health.
हेल्थ या फिर फिजिकल वेलबींग हम बात कर सकते हैं। फिजिकल वेलबींग नहीं कहेंगे, यहाँ पे हम लोग बोलेंगे कि वेलबींग। तो मेरा यहाँ पे हेल्थ लिखा, आप इसको थोड़ा सा करेक्ट कर लीजिएगा, इसको वेलबींग ऐड कर लीजिएगा। तो स्वस्थ होने के जो विभिन्न अवधारणाएं हैं उसके बारे में अभी हम लोग चर्चा करते हैं। मुख्य रूप से चार हैं और इनको हम लोग इसके अंतर्गत आप बहुत सारे सब कैटेगरीज भी ऐड कर सकते हैं। यानी तो आप देखेंगे जैसे कि स्वस्थ होने की एक मनोवैज्ञानिक अवधारणा है, मतलब ये कि मानसिक स्वास्थ्य के अंतर्गत जीवन को अगर आप आनंदपूर्वक तरीके से जी पा रहे हैं, साथ ही साथ ज़िंदगी के जो भी लम्हे हैं, जो भी इवेंट है, आप उसका सही तरीके से आनंद उठा पा रहे हैं, उसमें अपनी भागीदारी कर पा रहे हैं, आप जो है आपका जो जीवन के प्रति उत्तरदायित्व, अपने परिवार के प्रति, समाज के प्रति, राष्ट्र के प्रति जो भी आपके ऊपर उत्तरदायित्व है उसके लिए जो आवश्यक काम है वो आप कर पा रहे हैं, तो इसका मतलब आप एक स्वस्थ मनोवैज्ञानिक स्थिति में हैं, आपकी मनोवैज्ञानिक संतुलन जो है अच्छा है और आप जो है मनोवैज्ञानिक रूप से स्वस्थ हैं। तो साइकोलॉजिकल कॉन्सेप्ट हो गया। तो पहली अवधारणा क्या होती है स्वस्थ होने की, साइकोलॉजिकल रूप में, तो ये साइकोलॉजिकल कॉन्सेप्ट है। तो आप देखें यहाँ पे लिखा है कि मानसिक स्वस्थ स्वास्थ्य के अंतर्गत जीवन को आनंदपूर्वक जीने के साथ-साथ ज़िंदगी के लम्हों एवं गतिविधियों के साथ संतुलन बनाने की क्षमता और मनोवैज्ञानिक तनक्यता मतलब साइकोलॉजिकल रिसाइलेंस का विकास करना शामिल होता है। सो आप एक डेफिनेशन समझ गए कि मनोवैज्ञानिक रूप से हम लोग स्वस्थ हैं आपका, तो साइकोलॉजिकल कॉन्सेप्ट हुआ ये वेलनेस का। अब आगे बढ़ते हैं, यानी कि स्वस्थ होने की अवधारणा में मनोवैज्ञानिक अवधारणा की बात की हमने। आगे बढ़ लेते हैं। अब देखते हैं स्वस्थ होने की अवधारणा में इन्वायरमेंटल कॉन्सेप्ट ऑफ हेल्थ या इन्वायरमेंटल कॉन्सेप्ट ऑफ वेलबींग। तो स्वस्थ होने की पर्यावरणीय अवधारणा, देखिए इसके अंतर्गत हम लोग क्या देखेंगे कि हेल्थ जो यहाँ पे यानी कि wellbeing refers to a dynamic balance between man and his environment, मतलब कि स्वास्थ्य मनुष्य और उसके आसपास के पर्यावरण के बीच में एक गतिशील संतुलन को कहते हैं। तो यहाँ पे बड़ा ही अच्छा डेफिनेशन, इसको थोड़ा सा और अच्छे से समझेंगे कि देखिए स्वस्थ होने की जो पर्यावरणीय अवधारणा, इसके अंतर्गत हम क्या बात करते हैं कि अगर एक मनुष्य का, एक व्यक्ति का अपने आसपास के पर्यावरण के साथ एक सकारात्मक, एक पॉजिटिव और एक बैलेंस रिलेशनशिप है, तो वो क्या कहलाएगा, आप पर्यावरण, पर्यावरणीय रूप से आप स्वस्थ कहलाएंगे। देखिए पर्यावरण के साथ अगर हमारा अनुकूलन है, मतलब हम लोग उसके साथ एडजस्ट कर पा रहे हैं, हम उसके साथ समायोजन कर पा रहे हैं, तो हमको जो है बहुत सारी बीमारियों से छुटकारा मिलता है। लेकिन अगर पर्यावरण के साथ अनुकूलन और समायोजन में किसी प्रकार की विफलता होती है, हम नहीं कर पाते, तो जैसा कि आप देखते हैं कई सारी समस्याएं, बीमारियां, प्रदूषण और प्रदूषण से संबंधित बहुत सारी समस्याएं होती हैं जो कि उसका परिणाम है। तो अगर हम पर्यावरणीय रूप से, पर्यावरणीय अवधारणा के रूप से, अगर पर्यावरणीय अवधारणा के अंतर्गत स्वस्थ नहीं हैं तो हमें कई सारी पर्यावरण संबंधी बीमारियां हो सकती हैं जो कि प्रदूषण से संबंधित हो सकती है या फिर स्वास्थ्य संबंधित बहुत सारी व्यक्तिगत बीमारियां भी हो सकती हैं।
अब इसका एक बायोलॉजिकल कॉन्सेप्ट होता है वेलनेस का, जिसे कि हम लोग बोल सकते हैं नेचुरल, यानी कि स्वास्थ्य की जैव चिकित्सक अवधारणा। यह एक ऐसी स्थिति को संदर्भित करता है जहां कोई व्यक्ति किसी बीमारी या दुर्बलता से पीड़ित नहीं है। मतलब कि अगर आप शारीरिक रूप से स्वस्थ हैं, आपको कोई बीमारी नहीं है, आपके शरीर में कोई विकार नहीं है, if you are not suffering from any kind of disease, any kind of the irregularity in your health, it means you are biologically health, healthy, you are biologically well. So मतलब कि अगर आपको कोई बीमारी नहीं है, कोई दुख नहीं है, कोई समस्या नहीं है शारीरिक रूप से, मतलब आप जो है जैव चिकित्सक चिकित्सात्मक अवधारणा के अंतर्गत स्वस्थ हैं। तो आप ये तीसरा आयाम था मैंने बताया, तो आप धीरे-धीरे चारों आयाम को समझ लीजिएगा। ये शारीरिक सलामता, मतलब आप शारीरिक रूप से ठीक ठाक है, दिन प्रतिदिन काम सारे अच्छे से कर सकते हैं, कोई समस्या नहीं हो रही, मतलब आप मनोवैग सॉरी बायोलॉजिकल रूप से जैव चिकित्सात्मक जो अवधारणा के अंतर्गत आप स्वस्थ हैं। मतलब एक डॉक्टर की दृष्टि से अगर आप देखेंगे ना, अगर ये सारी चीज़ें आप कर पा रहे हैं तो मतलब आप स्वस्थ हैं। चौथी जो आपकी एक होती है कि सर्वांगीण विकास, जो हमारा सर्वांगीण रूप से जो हम लोग स्वस्थ होते हैं उसकी हम बात करें, विकास सब नहीं होगा यहाँ पे, सर्वांगीण रूप से स्वस्थ होना। तो होलिस्टिक कंसेप्ट ऑफ हेल्थ, तो होलिस्टिक कंसेप्ट का मतलब होता है सर्वांगीण, यानी कि स्वास्थ्य का समग्र अवधारणा। मतलब इसके अंतर्गत कि एक व्यक्ति ही इस अवधारणा के अंतर्गत व्यक्ति को एक संपूर्ण रूप में देखा जाता है, व्यक्ति मतलब अपने आप में पूरा है, और इस बात को समझने का प्रयास करते हैं हम कि व्यक्ति अपने परिवेश के साथ कैसे अंतःक्रिया करता है। मतलब कि अगर एक व्यक्ति जो है होलिस्टिक, अगर उसके हम लोग अवधारणा के बारे में बात करें, उसके स्वस्थ होने की अवधारणा की बात करें, तो हम इसके अंतर्गत इन बातों को देखते हैं कि एक व्यक्ति किस तरह से अपने आसपास की चीज़ों, व्यक्तियों, समाज के साथ, जीवित अजीवित चीज़ों के साथ में किस तरह से जो है अंतःक्रिया करता है, इंटरेक्शन करता है। और हम यहाँ पे ये भी देखते हैं कि मनुष्य यानी कि जिस व्यक्ति के बारे में बात कर रहे हैं उसके मन में, शरीर में और आत्मा के संबंध में किस प्रकार से संबंध स्थापित हुआ है, क्या वो संतुलित है, क्या उसके साथ जो संबंध होना चाहिए वो सही तरीके का है। मतलब कि जो प्राकृतिक रूप से एक स्वस्थ व्यक्ति के अंदर जो एक संतुलन होना चाहिए, एक अंतःक्रिया होनी चाहिए, एक तालमेल जो होना चाहिए, वो है कि नहीं है। तो जब भी हम लोग बात करते हैं होलिस्टिक कंसेप्ट ऑफ हेल्थ का मतलब होता है कि हम लोग एक व्यक्ति के सभी पक्षों के स्वस्थ होने के बारे में बात कर रहे हैं। हाँ, अगर एक व्यक्ति अपने हर एक पक्ष में अच्छा कर रहा है, हर एक पक्ष के प्रति सक्रिय रूप से अपनी भागीदारी कर रहा है, हर रूप में एक्टिव है वो, मतलब वो होलिस्टिक कॉन्सेप्ट ऑफ हेल्थ है, मतलब वो जो है सर्वांगीण रूप से स्वस्थ है आपका। आगे बढ़ लेते हैं। अब कुछ आपके ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे पूछा जाता है आपके कि what are the dimensions of wellness, यानी कि स्वास्थ्य के क्या आयाम है। तो यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट आयाम है, ये मुख्य रूप से डायमेंशंस है, उसको हमने किया। देखिए जब भी हम लोग बात करते हैं स्वास्थ्य के आयाम, तो यह माना जाता है कि स्वास्थ्य एक घटक में सुधार पूरे व्यक्ति को सकारात्मक रूप से प्रभावित कर सकता है। तो मतलब ये होता है कि अगर किसी एक भाग में आपके शरीर से जो जुड़ी हुई स्वास्थ्य के आयाम है, जैसे कि आपका शारीरिक स्वास्थ्य, मानसिक स्वास्थ्य, सामाजिक, वैज्ञानिक, शैक्षणिक, इसमें अगर किसी एक पक्ष में भी या तो उसमें सकारात्मक बदलाव हो या नकारात्मक बदलाव, ये दूसरे पक्षों को भी प्रभावित करता है। उदाहरण के लिए मैं आपको बताता हूँ, आप देखिए जो लोग समाज में जो है अगर आप बोले फाइनेंशियली हेल्दी हैं, आप बोले कि जो व्यापार में अच्छा कर रहे हैं या शिक्षा के क्षेत्र में अच्छा कर रहे हैं या अच्छे परिवार से हैं, इस तरह से पारिवारिक रूप से अच्छे हैं, सामाजिक रूप से अच्छे हैं, तो आप देखेंगे कि उनका जो विकास होता है या उनकी जो ग्रोथ होती है और क्षेत्रों में भी अच्छी होती है, यानी कि और क्षेत्रों में भी वो स्वस्थ है। माने कि अच्छे घर के बच्चे, आपने ज़्यादातर देखा होगा कि जो अच्छे घर के बच्चे होते हैं अच्छे व्यापारी भी बन जाते हैं, वो शारीरिक रूप से भी स्वस्थ होते हैं। तो अगर एक पक्ष आपका अच्छा है तो दूसरे पक्षों को भी उसी प्रकार से प्रभावित करता है। अगर आपका अच्छा है तो दूसरे पक्षों को भी सकारात्मक रूप से प्रभावित करेगा। अगर नकारात्मक है, यानी कि एक पक्ष आपका बुरा है, उसमें आप सही से काम नहीं कर पा रहे हैं, आपका वो पक्ष कम है, आपका पक्ष उसमें आप जो है थोड़ा आप परेशान हैं, तो आप जो है दूसरे पक्ष में भी आपका वो प्रभावित होता रहेगा। उदाहरण के लिए एक गरीब बच्चा जो कि आप बोल सकते हैं इकोनॉमिकल रूप से आपका क्या है, स्वस्थ नहीं है, यानी कि उसको बोल सकते हैं इकोनॉमिकली आप स्वस्थ नहीं हैं, तो ऐसे बच्चे देखेंगे आप शिक्षा के भी अवसर प्राप्त नहीं कर पाते, तो ऐसे बच्चे जो है आपके एजुकेशनल रूप में भी आपके हेल्दी नहीं है, सोशल रूप में भी उनका इंटरेक्शन अच्छा नहीं होता, सामाजिक रूप से भी वो स्वस्थ नहीं होते, आध्यात्मिक रूप से भी जो है स्वस्थ नहीं होते। तो एक पक्ष में अगर हमारी चाहे पॉजिटिव बदलाव हो, सकारात्मक बदलाव हो, तो वो दूसरे पक्षों में भी सकारात्मक बदलाव लाता है। अगर किसी एक पक्ष में नकारात्मक बदलाव आता है तो वो दूसरे पक्षों को भी नकारात्मक रूप से प्रभावित करता है। अब पहला आयाम जो कि हम सबको पता है फिजिकल वेलनेस, यानी कि शारीरिक स्वास्थ्य, यानी कि शारीरिक रूप से अगर आप स्वस्थ हैं, शरीर की कार्यात्मकता और संरचनात्मक उपयुक्तता यानी कि फिटनेस। अगर आपका शरीर जो है अच्छे से काम कर रहा है, आपकी बनावट अच्छी है, किसी बीमारी से आप ग्रसित नहीं है, किसी प्रकार की आपको कोई समस्या नहीं है, आप हर एक तरह से अपने शरीर पर नियंत्रित कर पा रहे हैं, अपने आप को अच्छे से यूज़ कर पा रहे हैं, आप दौड़ सकते हैं, चल सकते हैं, शरीर से जो भी आपको काम करना चाहिए अगर आप ठीक ठाक कर पा रहे हैं, सही तरीके से कर पा रहे हैं, तो मतलब आप जो है फिजिकली वेल हैं, शारीरिक रूप से आप आ, स्वस्थ हैं। अब बात करते हैं इमोशनल और साइकोलॉजिकल वेलनेस, यानी कि मानसिक या संज्ञानात्मक कार्यात्मक उपयुक्तता। उपयुक्तता का मतलब स्वास्थ्य के बारे में बात करें, फिटनेस के बारे में। तो अगर आप जो है आप सही से चिंतन कर पाते हैं, आपकी याददाश्त अच्छी है, आप जो भी पढ़ते हैं वो याद रख पाते हैं, समस्याओं के समाधान के लिए आप चिंतन कर पाते हैं, थिंकिंग कर पाते हैं, आप लोगों के साथ में डिस्कशन कर पाते हैं, उनके जवाब दे पाते हैं। तो अगर आप हर तरह से मानसिक रूप से अगर एक्टिव हैं, आप मानसिक रूप से अच्छे से काम कर पाते हैं, साथ ही साथ अगर आपका अपने इमोशंस के ऊपर कंट्रोल है, अगर आपके इमोशन को आप बैलेंस करना जानते हैं, दूसरे के इमोशन के अनुरूप अपने आप को ढालना जानते हैं, दूसरे के इमोशंस के अनुसार आप काम करना जानते हैं, अपना एक्सप्रेस कर पाते हैं इमोशंस को, अगर इस तरह से आप कर पा रहे हैं, आप एबल हैं, आप सक्षम हैं, तो मतलब कि आप मानसिक और संज्ञानात्मक रूप से और भावात्मक रूप से दोनों ही रूप में आप जो हैं फिट हैं, आप स्वस्थ हैं। अब बात करते हैं सोशल वेलबींग की। भाई अगर आप जो है जहाँ रहते हैं, जिस समाज में आप रहते हैं, अगर उसके आसपास रहने वाले लोगों के साथ में आपका संबंध अच्छा है, आपका उठना बैठना अच्छा है, लोग आपको पसंद करते हैं, लोगों के साथ आपके जो, जो संबंध है, पारस्परिक संबंध है, वो अच्छे हैं, अच्छे तरीके से आप रह पा रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें आपको दिखाती हैं कि आप सोशली वेल हैं, आप सामाजिक रूप से जो है स्वस्थ हैं। सामाजिक रूप से स्वस्थ होने की यही कुछ परिभाषाएं हैं कि आप जो समाज के साथ में अगर अच्छे से संवाद कर पा रहे हैं, अपने दोस्तों के साथ आपका अच्छा व्यवहार है, लोग आपसे अच्छे से संबंधित हैं, आपसे अच्छे से व्यवहार करते हैं, तो मतलब ये सारी चीज़ें जो हैं सामाजिक रूप से स्वस्थ होने की लक्षण है। अब बात करते हैं इंटेलेक्चुअल और कॉग्निटिव वेलनेस, मतलब कि अगर आपको जो है संवेगात्मक रूप से आप नियंत्रण करने की क्षमता रखते हैं, तो मतलब आप जो है इंटेलेक्चुअल यानी कॉग्निटिव रूप से आप वेल हैं, संवेगात्मक रूप से आप स्वस्थ हैं। अब इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि अगर जो चीज़ें आप सीख रहे हैं, आप पढ़ रहे हैं, जैसे कि संवेगात्मक विकास के अंतर्गत जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट होता है यानी कॉग्निटिव वेलनेस है, इसके अंदर हमारे विकास के हर एक पक्ष, चाहे वो पढ़ना लिखना हो, चाहे आपका सीखना हो, चाहे चीज़ों को एक्सप्रेस करना हो, चाहे स्पोर्ट्स हो, अगर हर एक चीज़ हम ठीक से कर पा रहे हैं, मतलब हम लोग की जो कॉग्निटिव वेलनेस है वो ठीक है, हमारी जो संवेगात्मक विकास है, संवेगात्मक स्वास्थ्य है वो सही है। अब बात करते हैं हम लोग यहाँ पर आध्यात्मिक, यानी कि हम अगर हमारी व्यक्तिगत मान्यता और मूल्यों को सही से आ, पालन कर पा रहे हैं, उनको समझ पा रहे हैं, जैसा हम चाहते हैं वैसा हम देख पा रहे हैं, जैसा हम चाहते हैं अपने मूल्यों को समझना, उनको पालन कर पाना, अगर ये सारी चीज़ें हम लोग कर पा रहे हैं तो हम लोग जो है आध्यात्मिक रूप से भी स्वस्थ हैं। मतलब कि आप पूजा करना चाहते हो और आप पूजा कर पा रहे हैं, आप जो मानसिक रूप से सोच रहे हैं उन सारी चीज़ों के बारे में ठीक से सोच पा रहे हैं, आपको उसकी पूर्ति हो रही है, आप उन चीज़ों के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी ग्रहण कर पा रहे हैं, संतुष्ट हो पा रहे हैं, तो मतलब आप आध्यात्मिक रूप से भी स्वस्थ हैं। इसे बोलते हैं स्पिरिचुअल वेलनेस। इसके बाद बात करेंगे स्पिरिचुअल वेलनेस के बाद में हम लोग बात करने वाले हैं यहाँ पर ऑक्यूपेशनल वेलनेस, जिसे हम लोग बोल सकते हैं व्यवसाय संबंधित स्वास्थ्य। देखिए, अगर आपका व्यापार अच्छा चल रहा है, व्यापार में जो भी काम कर रहे हैं वो बढ़िया चल रहा है, जैसा आप करना चाह रहे हैं वैसा हो पा रहा है, तो मतलब आप जो ऑक्यूपेशनल लेवल पे जो वेलनेस होती है, ऑक्यूपेशनल वेलनेस होती है, यानी कि व्यापार संबंधित जो आपका स्वास्थ्य है वो भी आपका अच्छा है।
व्यापार संबंधित बोल सकते हैं, इसे इकोनॉमिक वेलनेस भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पे छः और आठ पॉइंट तकरीबन एक ही है, छः और आठ नंबर के जो पॉइंट है, तो आप इनको यहाँ पर ये वाला जो पॉइंट है ये भी कॉमन ही है आपका। इकोनॉमिक यानी कि आर्थिक रूप से भी अगर आप स्वस्थ हैं, आपको पैसे की समस्या नहीं, आप रोजगार कर रहे हैं, आप अच्छा जॉब कर रहे हैं, आपको अच्छी सैलरी मिलती है, आप अपने परिवार का देखभाल कर पा रहे हैं, तो मतलब आप आर्थिक रूप से इकोनॉमिकली जो है आप हेल्दी हैं, वेल हैं, आर्थिक रूप से आप स्वस्थ हैं। इसके बाद बात करते हैं कल्चरल वेलनेस और इन्वायरमेंटल वेलनेस की भी, ये दो भी पॉइंट है, इनको भी ऐड कर लीजिए। हिंदी में आपको मैं नहीं लिख पाया तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा, आप यहाँ पे ऐड कर लें। इन्वायरमेंटल वेलनेस का मतलब कि आपके आसपास का जो वातावरण है अच्छा है, स्वास्थ्य को बढ़ाने वाला है, आपके स्वास्थ्य को और ज़्यादा बेहतर करने वाला। अगर इस तरह का वातावरण आपके आसपास है मतलब कि आप इन्वायरमेंटल रूप से भी हेल्दी हैं, वेल है। तो मतलब इन्वायरमेंटल वेलनेस का मतलब कि आप जो चीज़ें चाहते हैं अपने आसपास में वो ठीक हैं, आपके आसपास में पेड़ पौधों की कटाई नहीं हो रही, आपके आसपास में जो है अच्छा माहौल है, पेड़ पौधे हैं, आपके आसपास में जो पर्यावरण के प्रति आप जो योगदान करना चाहते हैं आप योगदान कर पा रहे हैं, पेड़ लगाना चाहते हैं पेड़ लगा पा रहे हैं, पेड़ों को बचाना चाहते हैं तो पेड़ बचा पा रहे हैं। अगर इस तरह का आप जो भी काम करना चाहते हैं पर्यावरण संबंधी, लोगों के अंदर जागरूकता फैलाना चाहते हैं, आप खुद जागरूक होना चाहते हैं, और ये सारी चीज़ें आप कर पा रहे हैं तो मतलब आप पर्यावरण रूप से, पर्यावरणीय रूप से भी आप स्वस्थ हैं, you are environmentally well. अब बात करते हैं इसमें एक और छोटा सा पॉइंट है कल्चरल वेलनेस। अगर आप जो है अपने समाज के मूल्यों से, समाज की भावनाओं के, समाज की जो मान्यताएं हैं उसको सही से समझ पा रहे हैं, उनका पालन कर पा रहे हैं, उनका निर्वाह कर पा रहे हैं, मतलब आप जो है कल्चरली वेल हैं। अगर आप अपनी वैल्यूज़ को समझ पाते हैं, वैल्यूज़ को दूसरे के साथ शेयर कर पाते हैं, वैल्यूज़ को आप रिस्पेक्ट करते हैं, आपको अगर अपने जो कल्चर है उस पर प्राउड है, आप उसको अच्छा मानते हैं, उसकी चीज़ों को आप सम्मान कर पाते हैं, इस तरह से अगर आप कर पा रहे हैं तो आप जो है आप बोल सकते हैं आपको हम कि आप कल्चरली वेल हैं, आप जो है सांस्कृतिक रूप से भी आप स्वस्थ हैं। तो यहाँ पर हमने कुछ चीज़ें पढ़ी, यहाँ पर डायमेंशन पढ़े हम लोग वेलनेस की, वेलनेस की अलग-अलग अवधारणाएं यानी कि कॉन्सेप्ट्स, जो डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स हैं वेलनेस की वो पढ़ा। वेलनेस क्या है और उसकी क्या परिभाषा है। यहाँ पे आखिरी में मैं एक पॉइंट ऐड करना चाहूँगा जो मैं यहाँ मिस कर गया हूँ, जरूर मैं आपको आगे भी बता दूंगा नोट्स के साथ में, कि देखिए कई बार हम लोग वेलनेस को और हेल्थ को एक ही चीज़ मान लेते हैं, बट वेलनेस और हेल्थ एक ही चीज़ें नहीं है। वेलनेस का मतलब जैसा कि अभी आप परिभाषा समझ गए होंगे, और हेल्थ का मतलब आप समझते हैं शारीरिक स्वास्थ्य। तो लोग आमतौर पे वेलनेस और हेल्थ को एक ही शब्द मान लेते हैं, बट हम यहाँ पे आप समझ गए होंगे कि वेलनेस मतलब एक व्यक्ति के सर्वांगीण जो पक्ष होते हैं उसमें अगर व्यक्ति हर एक तरीके से अच्छा कर पा रहा है, हर एक पक्ष में एवरी डायमेंशन जो एक इंडिविजुअल पर्सनालिटी की होती है, अगर आप उसमें सब में अच्छा कर पा रहे हैं, हर एक पार्ट जो आपके लाइफ का है, हर एक पार्ट जो आपकी पर्सनालिटी का है, अगर वो अच्छा है, चाहे वो आपका एजुकेशन हो, चाहे आपका फाइनेंस हो, चाहे आपका इकोनॉमी हो, चाहे आपका स्पिरिचुअल हो, चाहे सोशल हो या कल्चरल हो, जो भी एस्पेक्ट है आपके पर्सनालिटी का, आपके जीवन का, अगर आप उसमें सब में अच्छा कर रहे हैं, आपके हर एक क्षेत्र में अच्छा हो रहा है आपके हिसाब से, तो आप जो है फिजिकली, माफ़ करिएगा, आप जो है वेल है, इसके अंतर्गत फिजिकल वेलनेस भी ऐड कर दीजिएगा। लेकिन सिर्फ हेल्थ को जोड़ने का मतलब होता है आप सिर्फ बारे में बात कर रहे हैं अपने स्वास्थ्य की, यानी कि शारीरिक स्वास्थ्य की। और शारीरिक स्वास्थ्य का मतलब होता है कि अगर आपके अंदर कोई बीमारी नहीं, आप शरीर से अच्छे हैं, आप हर काम को सक्रिय रूप से कर पा रहे हैं, मतलब यू आर फिजिकली वेल, यानी कि शारीरिक रूप से आप स्वस्थ हैं। तो ये चीज़ें आप समझ गए होंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक के साथ हेल्थ एजुकेशन के। और इसके अलावा दोस्तों अगर आपको किसी दूसरे ऑप्शनल सब्जेक्ट के भी जैसे टॉपिक्स के ऊपर वीडियोस चाहिए हों या कुछ नोट्स की रिक्वायरमेंट, तो काइंडली मुझे ज़रूर बताएं। आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपको कुछ और चाहिए हो या मेरी वीडियो जो भी मैंने आपको बताई इसमें कुछ मिस्टेक्स हों, आपको लगे कि कुछ उसमें और थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट होना चाहिए, तो वो भी आप फीडबैक के थ्रू मुझे बता सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करें, और साथ ही साथ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें, क्योंकि बहुत सारे लोग वीडियोस तो देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। तो होता क्या है कि जब भी मैं कुछ इंपॉर्टेंट वीडियोस आपके लिए बनाता हूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको नहीं मिलती, और इसका एक बहुत बड़ा कारण ये है कि आपने चैनल तो सब्सक्राइब किया मगर नोटिफिकेशन बेल को प्रेस नहीं किया। तो जब भी आप वीडियो देखें इस बात को इंश्योर करें कि आपने नोटिफिकेशन बेल को प्रेस किया, यानी कि आपका सब्सक्राइब्ड जो है दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, तो इस बात को इंश्योर करें। चलो मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन और महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ में। नमस्कार।